नमस्कार, मैं हूं त्रिशला यादव, आप देख रहे हैं Prime TV. आइए रुक करते हैं उत्तर प्रदेश की कुछ खास खबरों की ओर। राजधानी लखनऊ के पश्चिम विधानसभा से 2022 के विधानसभा चुनाव में दावेदारी कर रहे बसपा प्रत्याशी कायम रजा खान लगातार कई जिलों में शिरकत कर रहे हैं। इसी कड़ी में आज लखनऊ के पारा में कायम रजा पहुंचे, जहां भारतीय उदय निर्माण पार्टी के अध्यक्ष के डी शर्मा ने कायम रजा को पश्चिम क्षेत्र में पूर्ण समर्थन देने का बीड़ा उठाया, जिसके चलते कायम रजा पारा के डूडा कॉलोनी पहुंचे। इसी पर हमारी Prime TV की टीम ने उनसे खास बातचीत की है।
2022 का विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आता जाता है वैसे वैसे सभी दावेदारों ने अपनी कमर कस ली है। जैसा कि आप देखना देख सकते हैं कि इस वक्त कायम रजा खान अपने एक अगले अपने जो विधानसभा क्षेत्र है पश्चिमी विधानसभा क्षेत्र से ही अपनी दावेदारी कर रहे हैं, जहां उन्होंने अपने अपने क्षेत्रों में आना जाना शुरू कर दिया है। पहले पूर्वी मुद्दीन खेड़ा में इन्होंने शिरकत की थी, आज ये यहाँ पे डूडा कॉलोनी में यहाँ पे मौजूद हैं। यहाँ पर इनके शिरकत करने का क्या रीज़न है, सीधे इनसे बात करते हैं। तो आप ही पहले बताइए कि आज आप यहाँ डूडा कॉलोनी में आए हैं तो क्या इस मकसद से आप यहाँ पर आए हैं?
देखिए, मकसद ये है कि हमारे बड़े भाई जो है के डी शर्मा जी हैं, इन्होंने हमारे छोटे भाई को समर्थन दिया है, तो भाई के घर पे आए हैं, पूरा तरह, पूरा तरह से इन्होंने समर्थन इस सीट पे किया है और हम इनका बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं अपने बड़े भाई का, और इस सीट पे जिताने का भाई ने वादा कर लिया है तो हम जीत के आ रहे हैं।
जी। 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 जी, बाकी ये है समर्थन की बात आपको, क्योंकि अभी इलेक्शन में बहुत ज़्यादा समय नहीं बचा और इस टाइम पे आप समर्थन के लिए आज यहाँ पर आए हैं, ऐसा क्यों?
ऐसा क्यों, हमारे बड़े भाई हैं, समर्थन कर रहे हैं तो हमें हज़ारों वोट हमें मिल रहा है, तो हम इनके पास आएंगे नहीं भाई।
जी। जी।
जो जहाँ पे हमें जो भी मिलेगा हम मिलेंगे उससे।
जी।
और ये तो हमारे बड़े भाई है, पूरा समर्थन हमारे साथ हमारे लिए कर दिया, पार्टी से अपनी पूरी तरह से हमें साथ देने का वादा कर लिया।
जी। जी। बाकी सर, जिस तरीके से आप हर क्षेत्र में आ जा रहे हैं, आपने लगातार लोगों को समर्थन आपको मिल रहा है, या आपने अलग-अलग जन समस्याएं आपने देखी हैं, पूर्वी मुद्दीन खेड़ा में भी कई समस्याओं पर आपने काम किया है, इस क्षेत्र में कौन-कौन सी ऐसी समस्याएं हैं जिनके आप काम करने वाले हैं?
देखिए, इस क्षेत्र में बहुत सी समस्या हैं, गिनती कहाँ तक गिनाई जाए। अभी आपने सर्वे करके आप देखिए, और शायद आपने किया भी है तो वो आप हैदर कैनाल देख लीजिए, पूरा रास्ता कहीं है नहीं लोगों को निकलने का। हमने कम से कम सौ डंपर मिट्टी वहाँ डलाई तो बेचारों रास्ता निकलने का हुआ। और एक नाले पे पुलिया बनाई, रोड बनवाई, कम से कम छः सात हमने ट्रां, वो ट्रांसफार्मर रखा है, सत्तर से अस्सी खंभे लगवाए।
जी। जी।
तो इस क्षेत्र में इस पुरानी आप नई बेल्ट जो लखनऊ की बसी है पश्चिम में, वो समझ लिए पूरे हालात ख़राब हैं, ना रास्ता है, ना लाइट है, ना पानी की व्यवस्था है, कोई व्यवस्था नहीं।
जी। जी।
तो इसी को लेकर हम मैदान में कूदे हैं और हम जीत जाएंगे तो सबसे पहले इस क्षेत्र का विकास करेंगे जो आज समस्याओं से ढेर लगा हुआ है।
जी। जी।
जैसा कि कायम रजा खान जी से ने बताया कि यहाँ पे डूडा कॉलोनी पर है, जहाँ पर उनके आज बड़े भाई साहब यहाँ पर उनके मौजूद हैं, जो भारतीय उदय निर्माण पार्टी से संबंधित हैं। इन्होंने आज इनसे समर्थन मांगा है। इनके अध्यक्ष हैं के डी शर्मा जी। तो के डी शर्मा जी से बात करते हैं कि वो क्या कहेंगे इस पर, किस तरीके से वो कायम रजा खान को समर्थन देने वाले हैं। तो के डी सर, ये बताइए कि आप किस तरीके से आज कायम रजा खान का समर्थन करने वाले हैं?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि समर्थन किसी व्यक्ति विशेष का नहीं होता है, उसके कार्यों का होता है।
जी।
इनके कार्य इस लायक हैं, जुझारू हैं, मेहनती हैं।
जी।
विगत तीन वर्षों से इनकी कार्य प्रणाली को मैं नजर गड़ाए बैठा था।
जी।
फर्क इतना था कि पार्टी में इनको नहीं जोड़ पाया, कुछ वजह ऐसी रही, अन्यथा मैं अपनी पार्टी से लड़ा था।
जी। जी।
इनका जो है नेचर बहुत अच्छा है। अन्य जो प्रत्याशी खड़े हैं वो अभी तक अपने घरों से नहीं निकले हैं। दूसरे इनकी टक्कर में कोई नहीं है, क्योंकि ये शुरू से काम करते चले आए हैं। विकास के नाते मैंने एक सीट पर इनको समर्थन दिया है।
जी।
एक सीट पर मैं इनको जी जान करके लड़ाऊंगा और जिताऊंगा और भगवान चाहेगा तो हम जीत के आएंगे।
तो जिताने के लिए तो एक वोट बैंक की ज़रूरत पड़ती है। कितने वोट बैंक का आप इनके खाते में डालने वाले हैं?
ये मान के चलिए कि मैं पहले इलेक्शन लड़ चुका हूं, मुझे पूरा संज्ञान है। हजारों की तादाद में मेरे पीछे वोट खड़े, हजारों की तादाद में,
जी।
और वो सब वोट इन्हीं का है।
वो सब इन्हीं का वोट है।
जी हाँ,
बाकी और क्या आपका सहयोग रहेगा, किस तरीके से आप सहयोग करेंगे?
हम तन मन धन से इनके साथ में हैं।
जी।
जहां जैसी इच्छाएं आवश्यकताएं होंगी उसमें हम इनका पूरी तरह समर्थन करेंगे।
जी। जी। तो अभी भारतीय उदय पार्टी के के डी शर्मा जी हमारे साथ में मौजूद थे, जो कायम रजा खान को यहाँ डूडा कॉलोनी से समर्थन करने वाले हैं। उनका कहना है कि वो पूरी तरीके से उनका समर्थन करेंगे। कैमरा पर्सन रश्मि के साथ मैं श्वेता गर्ग, prime TV lucknow.
विधानसभा चुनाव 2022 के लिए।